आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, our question is, you are a botanist working in the area of plant breeding. Describe the various steps that you will undertake to release a new variety. अगर हम बात करते हैं आपके पर्टिकुलरली plant breeding की, तो इसमें हमें क्या देखने को मिलता है, आपका मैनिपुलेशन हमें देखने को मिलता है किसके अंदर, आपके जीन्स के अंदर, जिससे कोई भी पर्टिकुलर प्लांट की क्या हो सकती है, हम कह सकते हैं इसकी ग्रोथ में इंप्रूवमेंट हो सकती है, या फिर हम कह सकते हैं इसके नंबर में इंप्रूवमेंट हो सकती है, या फिर आपके इसकी यील्ड में इंप्रूवमेंट हो सकती है। So this is all the reasons that are based on which plant breeding is done. अब अगर हम बात करते हैं आपके प्लांट breeding की, तो इसके अंदर आपके कुछ पर्टिकुलर हमें स्टेप्स हैं वो आपके सीक्वेंस वाइज फॉलो करने होते हैं, जिसकी वजह से आपका ये सब पॉसिबल हो पाता है। सबसे पहले स्टेप की अगर हम बात करते हैं तो उसमें हम बात करते हैं collection of germ plasm, collection of germ plasm. और ये आपकी क्या होता है, जर्म प्लाज्म में वेरिएबिलिटी भी हम कह सकते हैं कि कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी। फिर हम बात कर सकते हैं आपके इसके बाद में हमें क्या होना पड़ता है, आपका सिलेक्शन करना पड़ता है पेरेंट प्लांट का। क्या करना पड़ता है, सिलेक्शन करना पड़ता है पेरेंट प्लांट का। उसके बाद में हमें क्या करना पड़ता है, आपकी जो सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका स्टेप होता है वो होता है आपका थर्ड स्टेप, जिसमें हमें क्या करना पड़ता है, आपका क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन करना पड़ता है, क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन। और ये जो आपका क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन होता है ये आपका किसमें होता है, ये आपका होता है पेरेंट प्लांट के अंदर। So this is the most important and significant हम कह सकते हैं स्टेप होता है आपका। उसके बाद हमें क्या करना पड़ता है, आपका सिलेक्शन होता है एक तरह से, और फिर हम कह सकते हैं आपका टेस्टिंग भी होती है। अब ये टेस्टिंग किस बात की होती है, तो ये टेस्टिंग होती है of superior recombinant, superior recombinant. फिर अगर हम बात करते हैं तो ये आपके चार स्टेप्स के बाद हमें क्या देखने को मिलता है कि ये जो आपकी टेस्टिंग होती है सुपीरियर रिकम्बिनेंट की, इसमें हमें क्या करना पड़ता है कि क्रॉसिंग होती है बिटवीन डिजायरेबल कॉम्बिनेंट कॉम्बिनेशन। फिर हम बात कर सकते हैं आपका नेक्स्ट में क्या होता है, फिर आपकी टेस्टिंग के बाद होता है रिलीज। अब इसमें क्या होता है, आपकी जो प्योर लाइन वेराइटी होती है, प्योर लाइन वेराइटी होती है प्लांट्स की, जैसे कि हमें डिफरेंट क्लाइमेटिक कंडीशंस देखने को मिल सकती है इसके बेसिस पर, या फिर आपके डिफरेंट सॉइल टाइप्स के, और ये आपकी वंस जो प्योर लाइन होती है ये आपकी डिजायरेबल करेक्टर्स के साथ होती है। So these are the particularly steps which are seen in a plant breeding when a new variety is released. With this, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।